Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम घड़ी के प्रश्न यानी क्लॉक। घड़ी रीजनिंग का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको सीखना बहुत जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक घड़ी प्रत्येक दिन 15 मिनट आगे हो जाती है। प्रत्येक दिन, प्रत्येक दिन का क्या मतलब हुआ कि प्रत्येक दिन 24 घंटे में वो कितना आगे हो जाती है, 15 मिनट आगे। प्रत्येक दिन मतलब एक दिन में 24 घंटे होते हैं और एक दिन में वो 15 मिनट आगे हो जाती है। ठीक है, यदि उसे दोपहर को 12 बजे सही सेट करके चलाया जाता है, ठीक है, दोपहर को 12 बजे, दोपहर के 12 बजे का मतलब दोपहर के 2 बज रहे होंगे, वो दोपहर के 12 पीएम का टाइम होगा। दोपहर के 12 बजे सही सेट करके उसे चलाया जाता है। प्रातः 4 बजे वह क्या समय दिखाएगी? प्रातः 4 बजे, देखिए प्रातः का मतलब क्या होता है, सुबह के 4 बजे। तो दोपहर के 12 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक कितने घंटे हो गए, 12 घंटे हो गए। ठीक है, फिर रात के 12 बजे से सुबह के 4 बजे तक 4 घंटे और हो गए, तो टोटल कितने घंटे हो गए, 16 घंटे। तो पूछने का मतलब यही है उसका कि 16 घंटे के बाद वो क्या समय दिखाएगी। 4 तो बजेंगे, सुबह के 4 बजे, दोपहर को 12 बजे जब हमने सही सेट करके चलाई है वो, और उसके बाद सुबह के 4 बजे तक 16 घंटे हो जाएंगे, तब वह क्या समय दिखाएगी। ठीक है, ये पूछा है। तो टोटल घंटे कितने हो जाएंगे उसे, 16 घंटे। इसका मतलब वो 16 घंटे बाद क्या समय दिखाएगी, यही पूछ रहा है। देखिएगा, वो पूरे 15 मिनट आगे हो जाती है 24 घंटे में। ठीक है, 24 घंटे में पूरा 15 मिनट, लेकिन हमको 24 घंटे का नहीं पूछा, हमसे पूछ रहा है कि 16 घंटे में वो कितना आगे हो जाएगी, 16 घंटे का पूछ रहा है। 8 दूने का 16 कटेगा, 8 त्रिक का 24, 3 पंजे 15, 5 का कर दो 2 से गुना कितना हो जाएगा 10, कितना हो जाएगा, 5 का 2 से गुना 12 नहीं 10 हो जाएगा। तो देखिए वो 10 मिनट आगे हो जाएगी। उसने पूछा था ना प्रातः 4 बजे वो क्या समय दिखाएगी, भाई प्रातः 4 बजे 4 तो बजेंगे ही बजेंगे, लेकिन वो घड़ी इस समय दिखाएगी चार बज के दस मिनट का, वो 10 मिनट आगे हो जाएगी। ये पूछा भाई, उसने क्या पूछा कि सुबह के 4 बजे वो क्या समय दिखाएगी। भाई सुबह के 4 बजे 4 तो बजेगी, लेकिन वो कितना आगे हो जाएगी, वो 10 मिनट ज्यादा का समय दिखाएगी। सुबह के जब 4 बजे होंगे तो वो घड़ी चार बज के दस मिनट का समय दिखाएगी, चार बज के दस मिनट का, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। तो आज के बाद नो कंफ्यूजन, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इस तरीके के प्रश्न में, आसानी से आप कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कृष्णा का एक मित्र राम हर रविवार को उससे मिलने आता है। पहली बार वह 12:30 बजे आया, पहली बार 12:30 बजे, चलिए 12:30 बजा लेते हैं, बारह बज के तीस मिनट होते हैं 12:30 बजे। ठीक है, 12:30 बजे वो मिलने आया, पीएम लिखा हुआ है। अगली बार वह एक बज के बीस मिनट पर आया, एक बज के बीस मिनट पर आया, ये भी पीएम का टाइम है। ठीक है, फिर उसके बाद में वो दो बज के तीस मिनट पे आया, दो बज के तीस मिनट पे आया।
और फिर चार बजे आया। कितने बजे? और फिर वो चार बजे आया, ठीक है, चार बजे यानी कि चार पीएम। पर उसके बाद कृष्णा से मिलने के लिए राम कब आया? उसके बाद वो कब आएगा? टाइमिंग नोट कर लो। पहले आया था बारह बज के तीस पे, बारह बज के तीस के बाद फिर आया वो एक बज के बीस मिनट पे। कितना समय के बाद आया? देखिए साढ़े बारह बजे के बाद एक बज के तीस मिनट होता तो पूरा साठ मिनट बाद आया, लेकिन एक बज के बीस मिनट पे आया मतलब पचास मिनट लेट आया। फिर एक बज के बीस मिनट के बाद वो आया दो बज के तीस मिनट पे, यानी कि एक बज के बीस मिनट के बाद दो बज के बीस मिनट पे पूरा एक घंटा हो गया, पूरे साठ मिनट हो गए बीस पे, लेकिन दस और जोड़ रखे तीस हो रहा है ना, तो कितना हो गया ये सत्तर मिनट, ठीक है। फिर दो बज के तीस मिनट के बाद वो पूरा पूरा आया चार बजे, पूरा पूरा चार बजे, यानी कि डेढ़ घंटा हो गया। डेढ़ घंटे में कितने मिनट होते हैं? नब्बे मिनट। अब वो कब आएगा? नोट कर रहे हो कुछ आप? कुछ नोट कर रहे हैं? पचास में बीस जोड़ा सत्तर, सत्तर में भी बीस जोड़ा नब्बे, और नब्बे में बीस जोड़ेंगे तो कितना? एक सौ दस मिनट के बाद आएगा, ठीक है, एक सौ दस मिनट। अब पूरा चार बजे हैं, उसी में आएगा एक सौ दस मिनट पे, तो चार बजे में दो घंटे जोड़ेंगे तो एक सौ बीस मिनट होते हैं और छह बज जाएंगे, लेकिन दस मिनट कम है ना छह में से, तो पांच बज के वो पचास मिनट पर आएगा। कब आएगा? पांच बज के पचास मिनट पे आएगा, यानी कि इस प्रश्न का हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। क्लियर है सभी को प्रश्न? चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी घड़ी के अंकों को एक को एल, दो को एम से, देखिए एक को एल, दो को एम से, और आगे भी इसी प्रकार हो तो आठ पर कौन सा अक्षर होगा? आठ पे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ की बात की उसने। एल होता है, एल के बाद एम आता है, एम के बाद N O P Q R, R के बाद एस। तो हमसे क्या पूछा कि आठ पर कौन सा अक्षर होगा? आठ पर होगा भैया आपका एस, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। तो ये तो इजी था, ये तो सभी ने बना लिया होगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक घड़ी में साढ़े चार यानी कि चार बजकर तीस बजे हैं, यदि मिनट की सुई पूरब की ओर है तो घंटे की सुई किस दिशा में होगी? देखिए साढ़े चार बजे हुए हैं और मिनट की जो सुई है उसने बोला है मिनट की सुई पूरब की ओर है, तो मिनट की सुई ये छह पे है, ये पूर्व की ओर है, तो पूरब का जस्ट अपोजिट क्या होता है? पूरब के सामने पश्चिम होता है भाई, ठीक है, पश्चिम होता है, पूरब के जस्ट सामने पश्चिम होता है। अब दिशाएं किस तरफ से होंगी? दिशाएं बिल्कुल ऐसे होंगी, ये वाली, ठीक है, बिल्कुल ऐसे दिशाएं होंगी, पूरब पश्चिम, और पूरब के एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज पूरब के हमेशा याद रखना, एंटी क्लॉकवाइज पूरब के एंटी क्लॉकवाइज उत्तर होगा, ठीक है, उत्तर, और उत्तर का जस्ट अपोजिट क्या होता है? दक्षिण।
तो एक दिशा ये वाली हो गई, चार दिशाएं तो होती हैं, ये वाली और ये वाली। अगर पूरब हमारा यहां होगा तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां जाएगा, पूरब यहां पे है तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां, पूरब यहां पे तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां, पूरब यहां पे तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां आ जाएगा। हमेशा इस बात को नोट करके रखना, ठीक है। अब हमारी जो मिनट की सुई है वो पूरब की ओर है, तो ये घंटे की सुई किस दिशा में जा रही है? घंटे की सुई दोस्तों इस वाली दिशा में जा रही है, ये वाली दिशा, ये वाली दिशा में जा रही है। तो ये वाली दिशा कौन सी हो जाएगी? पूरब उत्तर कह लो चाहे उत्तर पूरब कह लो, ठीक है। तो पूरब उत्तर या उत्तर पूरब कहां पे है? उत्तर पूरब ये रहा, यानी कि सी ऑप्शन हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर इस दिशा में कुछ जाए तो उसे पूरब उत्तर कहेंगे चाहे उत्तर पूरब। अगर इस दिशा में जाए तो दक्षिण पूरब या पूरब दक्षिण, और इस दिशा में अगर आती है तो पूरब दक्षिण या फिर दक्षिण पूरब। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नौ बजकर तीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण बनेगा? नौ बजकर तीस मिनट पे। चलिए मैं एक घड़ी टेम्परेली आपको बनाने के समझा देता हूं, ठीक है। जैसे कि यहां पे बारह बजेंगे, यहां पे छह, यहां तीन, यहां नौ, फिर एक दो चार पांच सात आठ दस ग्यारह, ये घड़ी है। नौ बजकर तीस मिनट है, तो तीस मिनट का मतलब मिनट की सुई छह पे होगी और घंटे की सुई नौ और दस के बीच में होगी, ऐसे होगी बिल्कुल, ठीक है। अब यहां पे एक चीज नोट कर लेना कि एक घंटे में हमेशा तीस डिग्री का कोण बनता है। एक घंटे में, एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। दो घंटे में साठ डिग्री का कोण बनता है और तीन घंटे में नब्बे डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। अब अगर नौ बजे होते, नौ बजे होते तो मिनट की सुई बारह पे होती तो ये नाइन्टी का कोण बन जाता तीन घंटे में। ऐसे ही तीन बजे होंगे तो नाइन्टी का कोण बन जाएगा तीन घंटे में, तीन घंटे में नाइन्टी का कोण बनता है। एक घंटे में तीस का, तो आधे घंटे में कितने का बनेगा भाई? आधे घंटे में पंद्रह डिग्री का बनेगा। जब एक घंटे में तीस तो आधे घंटे में पंद्रह डिग्री का बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा? अब देखिए यहां पे ये तीन घंटे में नब्बे डिग्री का तो बन गया भाई। अगर नौ पे होती ये वाली सुई और ये छह पे, तो एक दो तीन घंटे में नब्बे डिग्री का बन गया। ये आधा घंटा और आगे है तो नब्बे तो बनेगा ही बनेगा, आधा घंटा और आगे है, आधा घंटे में कितना बनेगा? पंद्रह का, तो नब्बे में पंद्रह जोड़ दो, एक सौ पांच डिग्री का कोण बनेगा। कितने का बनेगा? एक सौ पांच डिग्री का कोण। तो एक सौ पांच डिग्री का कोण बनेगा। तो यहां पे एक सौ पांच ऑप्शन में टाइप करने में गलती हो गई, शायद यहां पे एक सौ पांच होना चाहिए था, ये एक सौ पच्चीस जो हो गया एक सौ पांच होता है यहाँ पे, ठीक है। तो यही हमारा सी ऑप्शन सही है, यहां पे जरूर एक सौ पांच होगा, ये एक सौ पच्चीस गलती से लिख गया, तो गलती से लिख गया वो छोड़िए, जाने दीजिए, हमें कंसेप्ट समझ में आना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन ना भी हो तो भी कोई बात नहीं, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो हमारे पास ऑप्शन हो ना हो हम बिल्कुल सही आंसर करेंगे। तो बात समझ में आ गई। तो आज का वीडियो ये कैसा लगा आप कमेंट करके हमें जरूर बताएं, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।